जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्व मंगलकारी शिरी शिद्धिगनेश व्रतकथा और ये व्रतकथा इस प्रकार है एक वार शौनकादी अठासी हजार इशियों ने शास्त्र वृता सूद जी से पूछा कि हे सूद जी महाराज सभी कारेों की निर् पर वेमनस्य से अलगा तथा उदासिंता से अनुपलता कैसे मिल सकती है विद्यो पारजन वानेजे वैपार कृशी कर्म एवन साश को द्वारा अपने शत्रू पर विजय प्राप्त करने में कैसे सफलता मिल सकती है किस देवता की पूजन से मनुश्यों को अभिष्ट की प्राप्ती हो सकती है सूथ जी ने कहा कि जब कॉर्वो पान्डवों की सेना युद हितु सन्नद हुई तो कुंति नंदा निधिस्टी ने श्री कृष्ण से पूछा कि हे कृष्ण जी आप बताएं कि किस देवता की अराधना से हम निर्भीन विजय प्राप्त कर सकेंगे श्री किष्ण ने कहा कि आप देवताओं में प्रथम पूजे श्री गणिश जी का पूजन कीजिए उनकी पूजा से आप अपने राज्य को पा जाएंगे यह निश्चित है तब धिस्टीर के पूछने पर श्री किष्ण ने उन्हें सर्व मंगलकारी श्री श्री वयंती ने सिता जी की पुन्हाप्राप्ति के लिए रगुनाथ जी ने सिता जी के दर्शन के लिए हनमान जी ने गंगा जी को लाने के लिए भागी रत ने समुद्र से अमरित निकालने के लिए देवता था दैत्यों ने भी पहले सिद्ध गणेश की ही अराधना की थी औ उनके ही प्रसाद से मैं रुक्मनी को पा गया हूँ। विद्यार्थी विद्या का, धनार्थी धन का, जयार्थी जय का, पुत्राथी पूत्र का, पती की कामना करने वाली करने अपती का, सुभासनी सुभा के संपत्ती का लाव देते हैं वेधवे दुख से पेडित हो इस्तरी यदि शिरी शिद्धि गणेश की पूजा करे तो वेजन जर्मांतर में कभी वेधवे का दुख नहीं झेलती गड़े जी के पूजन करने पर विष्णु महादेव सूरे पारवती और हुताशन आदी सभी देवताएं पूजित हो जाते हैं इसमें संदे नहीं है सूजी कहते हैं कि हे मुनीवरो भक्ति पूरवक सरमंगलकारी शिरी शिद्ध गणेश का व्रत करने से सब संतुस्ठ हो जाते हैं श्रीकृष्ण भगवान राजा से कहते है कि हे राजन एधिश्टिर इस प्रकार भगवान गणेश का पूजन करने से तुम भी संगराम में अपने शत्रों को परास कर अपनी राजे संपत्ति को प्राप्थ करोगे तब राजा इधिश्टिर ने श्रीकृष्ण द्वारब बताई कि विधी के अनुसार अपने भायों सही तुम प्रारतिपूर घाती देव के पुत्र श्री सिद्धि गणेश की पूजा की संगराम शत्रों को मार अपना राजे प्राप्थ कर लिया सुची शौणागादी मुनियों से कहते हैं कि जो मंद प्रारब्द भी हो उस पर सिद्ध दाता गणेश का पूजन करें तो उस मंद भागी के भी मन के विचार सब कारें सिद्ध हो जाते इस पवित्र व्याखान को जो समाहित चित से सुनता है उस अथवा सुनाता है उसक शिद्ध गणेश जैद शिद्ध गणेश करते चले आ रहे थे लिलावती नामिक अत्यान दुखी महिला ने उनके मुख से शिद्ध गणेश के सुमधूर स्वर को सुनाता है मंत्र मुख्द सी हो गए जब दंपती एक पेड़ के नीचे चाम में विश्राम करने ही तो खड़ी हो गई और पूछने लगी कि आप किस परकार इतने सुखी प्रशन एवं स्वस्त दिखाई दे रहे हैं मैं बहुत दुखी हूँ कि पर मेरे दुख का निवारन का उपाय बतलाई है तब उस दंपती ने मुस्करा कर एक दुसरे की और देखा और कहा कि हम सर्व पूजेत श्री गणेश जी का व्रत है इसे बुद्वार को आरम करते हैं यहें पोती पढ़कर पूजा आधी करते हैं इस व्रत को करते समय जूट चल आधी बुरी आतों का त्या करना उचित रहता है व्रत पूर्ण होने पर यथा सकती पुस्त के दान की जाती है इतने सर तरह ठीक नहीं था बिलकुल सुधर गया और अपनी पात्नी और परिवार को प्रेम पुर्वक साथ में रहने लगा उसकी साथ जो पहले से बहुत दुख देती थी उसमें अपनी बेटी की च्छबी दिखने लगी और उसका बहुत ख्याल रखने लगी उसको संतान का बहुत चिंती रहते परंतु सर्वंगार कारे शिरी शित्यगडेश वरत्क रखने पर उसे सुंदर पुत्र की प्राप्ती हुई जिसके होते उसके घर में खुश्यों की बर्खा होने लगी और पती के कारुपार में भी उन्निती हुई और वे किराय के मकान छोड़का सुविधा संपन बंगले में रहने लगी और उसकी समाज में हर जगा पूछपरक बढ़ने लगी यह सभी लोगों से इस महान वरत्का प्रभाब बताने लगी और स्वेम भी हमेशा इफ्टरत का पालन करती रहे गणे जी के जैसे उसे संपन किया वैसे ही सभी को संपन करे जो पड़े अत्वा सुने उसके भी सभी मनों न सिद्धों इस परकाश रिशेद गनेश वरत कथा सम्मागत हुई